दोस्तों इसके लिए simply open करना है फाइल मेनेजर फाइल मेनेजर को open करने के बाद आपको यहां पे दो option मिलेगा फेबरेट्स और सेफ फोल्डर तो सेफ फोल्डर पे क्लिक करें और उसके बाद आपको यहां पे pattern बनाने का option मिलेगा five dots का तो आप अपने हिसाब से pattern को बना ले मतलब lock बना ले और फिर उसके बाद आपको आना है bake और उसके बाद आप जो भी photos, videos को save folder में रखना चाहते है उसे टिक करे और फिर उसके बाद हमने यहाँ पे किया उसको mark और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे उपर पे three dots पे क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे option मिलेगा move to save folder तो उस पर क्लिक करें तो आप इस तरह से realme का phone में अपने photos, videos को safety रख सकते हैं